नमस्कार दोस्तों एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूँ फेंटसी बिनेंग 11 यूटूब चैनल पर और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेरे पर मुस्कान होगी आज हम इस वीडियो में कबर करने वाले हैं स्वीडन और निदरलेंड डोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाला आज का टीटेन मुकाबला दोस्तों अब से कुछ देर बाद ये मुकाबला स्टार्ट होने वाला है यानि भारती है समय अनुसार श्याम को साथ बजे से ये मुकाबला के लइगा नीदरलेंड का आज का पहला मुकाबला होने वाला है जबकि टूनामेंट में दोस्तों इनका पहला ही मुकाबला है लेकिन स्वीडन इस मुकाबले को इस सग मैच से पहले एक मुकाबला अपना आज है खेल चुकी और इस मुकाबले में आसान जीत इन्होंने दर्ज की है जीतने वाला कप्तान यहाँ पर बैटिंग का फैसला लेने वाला है एवरेज स्कोर की बात करें तो 114 का रहा है लेकिन दोस्तों स्वीडन अभी अपना मुकाबला खेल कर आया है डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिलेगा बड़ी आसानी से आप जुड़ जाएंगे चैनल पर नए हैं वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और बैल आइकन को प्रेज करना बिल्कुल भी न भूले हैं वीडियो को एंट जरूर देखिएगा तो कि ये वीडियो हमारे लिए बहुत इंपोरेंट रहने वाली है खास तोर पर स्वीडन का जो हमार सामने प्लेइंग 11 आया है और जो स्कोर परफॉर्मेंस दोसो पिछले मैच में इनों ने किया है इसकी जानकारी हम लेने वाले हैं और नीदर लेंड्स की पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है तो जोड़े रही है आप अमर साथ वीडियो के अन तक तो अपन आप चलते हैं पिछला मुकाबला जो खेला गया था उसके पास दोसो स्वीडन ने यहाँ पर पहले वल्लेबाजी की थी और स्वीडन की तरप से ऐस अली ने शांदर वल्लेबाजी करते हुए 58 रनों की पारी खेलिए जिसमें छे च वाले हैं जो कि आपको दो ओवर करकर देने वाले हैं दोसों यह तो रहा इनका बैटिंग का हिसाब कताब लेकिन बॉलिंग की यदि बात करें सबसे ची बात देखने को मिली है कि इन्होंने मातर पांच बोलरों का इस्तमाल किया है और ऐसे में दोस्तों तक आभी ने तीन बिकेट टीम के लिए नकाले हैं तो अहल मॉमा ने दो बिकेट टीम के लिए कर दीए हैं और बल्लेवाजी में इस पर बिसेश ध्यान दीजिये घा और गररण लिग में आप विने captain by captain try कर कर चलिएगा बागी अब बात करते हैं overall team के बारे में किस प्रकार से performance रहा है तो शैहर अली ने पिछले ही मुकाबले में देखा है भी अथा बन रन की पारी खेली है overall भी इनका शांडर performance है 31 coverage है team में हम इने शामिल करकर जाने वाले हैं अजम खलील की बात करें दोस्तों तो यहां पर 53 रन नोटा उट रहा है और पिछले मुकाबले में कुछ खास नहीं कर पाए हैं लेकिन यह दोस्तों record अच्छे हैं team में शामिल करकर चल सकते हैं इसके लावे दोस्तों इमाल जुबाक को प्लेंग नो रन दिये थे यानि ओवर ओल देखें बैस्ट बोलर यह रहने वाला है ओमर नवास दोस्तों उपर वल्लिवाजी करने आए थे ओल्राउंडर प्लियर हैं 40 का एवरेज रखने वाले हैं पिछले मुकाबले में तो कैप्टन 22 कैप्टन सी का बैस्ट आप्सन नहीं रहा ह लेकिन अब आने वाले मुकाबले में यह दोस्तो बैस्ट आप्सन रहने वाला है दो ओवर कवर इनोंने किये थे दोस्तों इसे आप टीम में जरूर शामिल करका चलिएगा इसके लाबाबा चोधरी की बात करें दो और इनोने कवर किये हैं हाला की एक बिगट नकाल कर भी दिया है इसलिए दोस्तों important pick होने वाला है बाकि बैटिंग में कोई खास इनके द्वारा नहीं किया गया है फारो कैमत पिछला मुकाबला नहीं के लिए है जबकि बात करें जबी उल्ला जदरान के बारे में दोस्तों most important pick है पिछले मुकाबले में इन्होंने बालिंग नहीं की है grand league का best option रहने वाला है क्योंकि 22 मैचों में 34 bigger team के लिए नकाल चुका है वह आप देख सकते हैं दोस्तों 5 bigger एक मुकाबले में नकाले है grand league के साब से शांदार पिक है रहने वाला है betting में जादा अच्छा नहीं है क्योंकि 17 खाई इनका average रहा है इसके लावा लेमर मुहमत दोस्तों सरसांदार लगातार 2 over cover किये थे पिछले मुकाबले में 2 bigger भी नकाल कर दिये हैं important bowler है आप इसे लेकर सल सकते हैं 31 मैचों में 47 over cover करने के बाद 20 bigger team के लिए इस टूनामेंट से पहले इनों नकाल कर दिये हैं इसके लावा जैन मजफर दोस्तों हो सकता है playing मिले लेकिन अभी नहीं मिली है इसकी बात नहीं करेंगे लेकिन बात करने वाले हैं डवर चंदास के बारे में पंदरा मैचों में 25 काइब रहे और पिछले मुकाबले में open करने आए थे इसलिए बहुत important पर किये रहने वाले हैं सबसे अच्छी बाद दूस्तों bowling इनोंने पिछले मुकाबले में नहीं किये लेकिन आने वाले मैचे में बोलिंग करकर जरूर देने वाले हैं नहीं किये लेकर आने वाले में आपको बोलिंग करकर देने वाले हैं क्योंकि 15 मैच सेंपहले इनोंने थे बागी दोस्तों और कोई ऐसा प्लियर नहीं है जिसके बारे में यहां से बात करें लेकर आप बात करेंगे निधर लेंड टीम के बारे में तो यहां पर दोस्तों सेवेस्टियन ब्रात शांदार ओलराउंटर प्लियर है 17 मैचों में 20 बिकेट नकाले है पागी 17 मैचों में 22 बेकर टीम के लिए नकाले हैं कैप्टन 22 कैप्टन सी का अच्छा ओप्सन ये आज के मुकाबले में रहने वाला है मूसा एहमत के बारे में बात करने लेक ब्रेक गेंद बाजी करते हैं ज्यादा बोलिंग करते हुए नहीं देखेंगे ज्यादा ये आज के मुकाबले में बोलिंग नहीं करेंगे लेकिन बेटेंग में बात करने तो 30 का एवरेजिन कर रहा है और एक सतक ये लगा चुके है टी टेन करिकेट में यानि देखें ओबर ओल तो 2 सतक इनके बल्ले से निकले हैं और 6 बार 50 प्लस का स्कूर किया है कैप्टन 22 कैप्टन सी का बेस्ट अप्शन ये आज के मुकाबले में रहने वाला है इसके लावा दोस्तों बोरिस गोरिले 19 मैच में 300 पैस्वा टन बनाए है दोस्तों आगे बढ़ें रियाल क्लान 18 मैच के लिए 17 का अवरेज यानि देखा जाए तो इनकी टीम में फाइनल जब प्लिंग 11 आ जाएगा इसके बाद अपन फाइनल डिसकस करने वाले हैं यानि टीम हम वहीं पर प्रोवाइड करा देंगे टेली ग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा मैंन मैंन बल्ले बाजों के बारे में अपन यहां पर देखते हुए चलते हैं दोस्तों यहां पर देखिएगा 21 मैच म में 15 के परेज है तो असाथ जुलफर को को में डॉप करेंगे इसके अलाबारा तर अलफांसो चोदा के आपरेज है इसे बी डॉप करकर चलनुदक आ ले में इसके अलाबा दो आरेन तबर लिका उवा है साकेव जुलफी कार का स्कोर कार्ण कुछ और नहीं कहता लेकिन बॉलिंग में 10-11 मैच खेले हैं दस बार बोलिंग की है 12 टीम के लिए नकाले हैं ठीक टाक ओवर बोलिंग करते हैं सबसे बात 20 ओवर कवर किये हैं मतलब 2 ओवर हर मुकाबले में यह फेकने वाले हैं अच्छा बोलर है आप इसे लेकर चल सकते हैं इसके ल टेलिग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे टेलिग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा बड़ी आसानी से आप जोड़ सकते हैं दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और ऐसे सपोर्ट करते रिज कियेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाय जैहन दोस्तों